आफना माक सम्भुदन का लागी समिधान समसुदन न गरे आंदोलन को पटक पटक सरकारलाई चीता उनी दिदे आयेको संगिक्त लोकतां त्रिक मदेशी मोर्चाले आज अपुन हो समिधान समसुदन का लागी सरकारलाई 15 दिन को अल्टिमेटम देगो छा मोर्चाले प्रधान मंत्री पुस्वदकम हल्ग दाहाल प्रच्चन डलाबिटी 26 बुदे माक सम्भुदन होनी गरी समिधान समसुदन को प्रस्थाब समसुदमा दर्ता गरन समय सिमय सहीत का अल्टिमेटम देगो आफो अरले दियेको समय अबदी मा सरकारले समिधान समसुदन प्रस्थाब दर्ता न गराए कड़ा आंदोलन मा उत्रनी मर्चा को चेताओने ये थाओ छ प्रधान मंत्री संग को भेट बाची मर्चा का निताहरूले सरकार आफोर को माग पुरा गरन सकारात मकभाय को बताए प्रस्थाब दर्ता न गराऊंचु पुरा सुन्दा बड़ा मीठो लागो कर्ण प्रिये वायो तरह संविधान संसोन गर्रा यो मुलुक मा उठे करास्थी सवाल हरू संबोधन भायो भानी मात्री कुरा गरू नारू मदेशी मर्चा संगे कट्वंदन को तरबाटे उटा गयापन दियाचु रहो माले किस गयापन मुलुक मावेव पदर दिन बित्र समिधान संसोधन को प्रस्थाब दर्ता गराय हल्मु परनी अन्य था कट्वंदन न मर्चा अंदोलन मा जानी पुरा राखी रूश प्रमुक पर्तिपची दल नेकपाय माले समिधान संसोधन का लागी तयार नहुदा सरकारलाय मुर्चा का माग पुरा गरावन चुनावती थापिये को छा प्रधान मंत्री पर्चंडर रसत्ता साजेतार कंग्रेस का स्भाफती सेर्भाधोर देवाले पटक पटक के माले अदेछ केपी ओली सनग चालफल गरेपनी समिधान समसोधन मा दली सहमती अजे जूटन साके को छाईना